अस्सलामुअलैकुम। आज हम बनाएंगे काले चना भटूरे की रेसिपी, जो ये बैठे बनाया जाता है। तो चलते शुरू करते, खाने में बहुत मज़ेदार और चटाकेदार होता है। तो शुरू करते हैं। तो हमने यहाँ पे कुकर ले लिए। कुकर में हम डालेंगे चने। तो चने को हमने पहले से भिगो कर रख दिए थे। एक bada pyaj डालेंगे। इसी के अंदर हम एक दो aalu डालेंगे बड़े। इसको छीलकर हमने धोकर पहले से रख लिए थे। दो चम्मच डालेंगे adrak lahsun hari mirch का पेस्ट। आधी चम्मच, एक चम्मच डालेंगे हम dhniya pawder, आधी चम्मच डालेंगे haldi powder, एक चम्मच Lal mirch powder, आधी चम्मच Kali Mari जीरे का पाउडर और 2 bade cham Tel डालेंगे और अच्छे से इसे हम मिक्स कर देते हैं। और चलते गैस के ऊपर हमने कुकर को रख दिए। अच्छे से मिक्स करके इसे हम 2 से 3 मिनट तक हाई फ्लेम पर चने को अच्छे से भूनेंगे। एक बड़ा tamatar हमने डाले हैं। अभी tamatar बहुत महंगा है तो मैंने एक डाला। इसमें जब tamatar सस्ते हो जाए तो 4 से 5 tamatar डाल दीजिएगा तो बहुत खट्टा हो जाएगा, बहुत लाजवाब बनेगा। स्वाद अनुसार हमने नमक डाल दिया और अच्छे तरीके से हमने भून लिया। आप देख सकते हो। अब इसमें हम पानी डालेंगे, 1 से 1.5 गिलास जैसा पानी डालेंगे क्योंकि aalu से ही हमें ग्रेवी को बनाना है। तो हम aalu पानी डाल देते हैं। अब देख सकते हो अच्छे तरीके से हमने भून लिए हैं। बहुत ज़्यादा भी पानी नहीं डालना है, 1 से 1.5 गिलास ही हमें पानी डालना है। कलर चेंज हो गया हमें भूनते हुए तो हम पानी ऐड कर देते हैं। तो 1 से 1.5 गिलास जैसा हमने पानी ऐड कर दिया है। आप देख सकते हो। अब इसे हम ढक्कन से कवर कर देते हैं। 3 से 4 सीटी आने तक वेट करते हैं। 3 से 4 सीटी हो चुके हैं। हम ढक्कन खोलकर देख देते हैं हमारा चना गला है या नहीं। तो हमारे aalu भी अच्छे तरीके से गल गए और चने भी। तो अच्छे से हम मैश कर देते हैं। aalu को हमें सभी aalu को मैश नहीं करना है, थोड़े बहुत aalu मैश कर देना है ताकि खाने में ज़्यादा अच्छा लगे। तो ग्रेवी टाइप हो जाएगा जब aalu हम मैश कर देंगे। इस तरह दरदरा हमें aalu को थोड़े मोटे मोटे रखना है। आप देख सकते हो किस तरह हमने रखे हैं aalu को। इसी कंसिस्टेंसी में हमें रखना है, बहुत पतला नहीं बनाना है। आप इसे पूड़ी के साथ खा सकते, रोटी के साथ खा सकते, बहुत मज़ेदार की होती। आधी चम्मच हमने pav bhaji masala डाले, 1 चम्मच कसूरी मेथी। अगर pav bhaji masala नहीं हो तो आप garam masala powder इस्तेमाल कर दीजिएगा। इस तरह बहुत जायकेदार और टेस्टी बन जाता है। अगर इस तरह आप बनाकर खाएंगे तो बहुत अच्छा लगेगा। ये बारिश के मौसम में ख़ास करके आप ये रेसिपी बना रहे, इसके साथ पूरी बनाकर खाएं। थोड़ी नमक कम लग रही थी तो थोड़ा हमने और डाल दिया और अच्छे से मिक्स कर दिए। अब इसमें थोड़ी सी हम kothmir डाल देते हैं और अच्छे से मिक्स कर देते हैं और चलते हैं फटाफट से सर्व कर ले। बहुत मज़ेदार और टेस्टी रेसिपी बना। तो आप लोगों को ये रेसिपी बहुत पसंद आई होगी। एकदम सिंपल सी आसान सी रेसिपी है, आप बनाओगे तो बहुत जल्दी से बनकर तैयार हो जाता है और कम चीज़ों से अच्छी से अच्छी चना chhole bhature बनकर तैयार हो जाता है। तो उम्मीद करती हूँ आपको रेसिपी बहुत पसंद आई होगी।